शंकर ज्वेलर्स Sirsa, भरोका वाले शिशपाल सुधार व हवा सिंह सुधार का मशहूर हॉलमार्क ज्वेलरी शोरूम। हमारे यहाँ सोने व चांदी के आभूषण हर समय तैयार मिलते हैं और ऑर्डर पर भी तैयार किए जाते हैं। शंकर ज्वेलर्स, पीएनबी वाली गली रूड़ी बाजार, Sirsa. अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें nine four six six seven three two zero zero five या nine four one six three eight eight four four two.
नमस्कार, स्वागत आपका K Haryana पे। मैं हूं आपके साथ ramesh jakhar. Ghaggar नदी का मुहाना जो टूटा था आ, उसके दूसरे पॉइंट में मैं पहुंच चुका हूं और गांव है बुर्ज करमगढ़, जिसको संगर के नाम से भी जाना जाता है। पनियारी और फरवाई के बीच में एक छोटा सा गांव है। पिछली बार जिसके इस गांव के चारों तरफ जो है वो पानी आ, जो है वो आ चुका था, पानी से आ, जो है वो घिर चुका था, बीच में एक टापू सा जो है वो प्रतीत हो रहा था। तो इस गांव के अंदर जहां से घग्गर नदी टूटी थी, जहां से मुहाना टूटा था, उस मुहाने पे मैं काफ़ी मशक्क़त के बाद जो है वो यहाँ पे पहुंच पाया हूँ। अब यहाँ पे मैं आपको तस्वीर दिखाना चाहूँगा। ये बांध है वो पूरा, पहले बांध दिखाना चाहूँगा आपको। ये पूरा बांध है जो कि, आ, टूटा था यहाँ से, इसी जगह से, और उसके बाद इसको गांव के लोगों ने बांध दिया था। आ, ये देखिएगा ये तस्वीरें, इस तरफ जो है वो मिट्टी के भरे बैग लगा करके और उसके ऊपर मिट्टी डाल करके, यानी कि इस बांध को पूरे अच्छे तरीके से जो है वो बांधने का काम गांव के लोगों ने किया है। इसके साथ एक खास बात मुझे यहाँ पे और नज़र आई कि ये जो पौधे हैं नीचे आप देखिएगा कि, आ, छोटे-छोटे गड्ढे खोद करके यहाँ पे पौधे जो है वो लगा रखे हैं। यानी कि ये पौधे किस लिए लगा रखे हैं कि पेड़ पौधे अगर बांध के साथ में होंगे तो कटाव जो है और पानी का रफ्तार जो है वो कम, अ, रहेगी और कटाव कम होगा। इसके लिए गांव के लोगों ने अभी से पौधे बना दिए कि आने वाले पाँच सात सालों में जब ये पौधे बड़े हो जाएंगे तो इस बांध को किसी भी तरह की कोई दिक्कत ना आए। वैसे इस बांध के साथ साथ अगर बात करें तो ये देखिएगा पेड़ पौधे जो है वो अच्छे खासे हैं और ये जो है वो बांध है। इस बांध को, अ, टूट गया था ये बांध, और इस बांध से टूटने से ये पूरा इलाका जो है, मैं आपको तस्वीरें दिखाना चाहूँ इस तरफ है, तो ये पूरा इलाका जो है वो पानी से भर गया था, लबालब हो गया था। सामने जो वो ढानी दिखाई दे रही है वो ढानी भी जो है वो पानी, हाँ, की चपेट में आ गई थी। उसके भी चारों तरफ हालांकि काफ़ी ऊंचाई पे वो मकान बने हुए हैं, लेकिन फिर भी पानी जो है वो वहाँ तक पहुँच गया था, ऐसा बताया जा रहा है। और उसके साथ गांव यहाँ से कम से कम दो किलोमीटर ढाई किलोमीटर और आगे है, वहाँ तक जो है वो ये पानी पहुँच गया था। और उस गांव के आसपास चारों तरफ जो है वो पानी पानी जो है वो दिखाई पड़ रहा था। वहाँ उस गांव के अंदर जो रहने वाले लोग थे उनको जो है वो कश्तियाँ ले करके उन तक जो है वो खाना पहुंचाने का काम जो है वो किया जाता रहा है। अब ऐसे में ये बांध जो है, इस बांध की स्थिति कैसी है, हालत कैसी है? फिलहाल अगर बात करें तो इस बांध की हालत जो है वो काफ़ी मजबूत इसको हम कह सकते हैं। जो मुसाई वाला गांव में जो बांध बनाया हुआ है उसके बजाय ये बांध काफ़ी मजबूत है और ये इतनी आसानी से टूटने वाला नहीं है, क्योंकि यहाँ पे जो है वो गांव के लोगों ने मिट्टी के बैग भर के जो है वो लगाए हैं ताकि इससे कटाव जो है वो नहीं होगा, और उसके ऊपर मिट्टी डाल दी, यानी कि मिट्टी का बना हुआ बांध ये है, जिससे कि इसकी मजबूती जो है वो हम कह सकते हैं कि काफ़ी अच्छी मजबूती इसकी बनी हुई है। अब ऐसे में ये बांध बनाया है तो किसने बनाया है? प्रशासन ने सहयोग किया है या प्रशासन ने बनवाया है या फिर गांव के लोगों ने अपने आप बनाया है? तो यहाँ पे कुछ गांव के लोगों से बातचीत मैंने की तो उनका कहना है कि जो बांध टूटा था इसको बनाने का काम, इसकी रिपेयरिंग का काम पूरा का पूरा जो है वो गांव के लोगों ने, जो आसपास के किसान हैं या जो गांव के लोग हैं, उन्होंने जो है वो अपने स्तर पे किया है। प्रशासन की ओर से कोई भी सहायता जो है वो उनको नहीं दी गई है। अब ऐसे में गांव के सरपंच साहब से जब बातचीत करने का प्रयास किया तो वो यहाँ पे उपलब्ध नहीं थे, गाड़ी ड्राइव कर रहे थे उस समय, उनसे जो है वो बातचीत नहीं हो पाई। खैर आने वाले समय में उनसे भी बातचीत करेंगे। एक खबर और जो है वो इस पे हम बनाएंगे कि आखिर पूरा मामला क्या है। लेकिन फिलहाल जो किसान मिले थे उनका साफ तौर पे कहना है कि इस बांध को बनाने में प्रशासन का कोई योगदान नहीं है, गांव के लोगों ने खुद ब खुद अपने खर्चे पे जो है वो इस बांध को बनाया है। इसके अलावा एक चीज जो है वो इस यहाँ से घग्गर नदी का बांध टूटने से और इसके साथ साथ अगर बात करें जो पीछे पनियारी में और मुसाई वाला गांव में घग्गर नदी का बांध टूटा था तो उसको लेकर के फरवाई, पनियारी और आ, अगर बात करें तो बुर्ज करमगढ़, इन गांव के लोगों का आपस में विवाद भी उत्पन्न हुआ था। वो क्यों हुआ था, चलिए दिखाते हैं। तो वो झगड़ा जो है वो किस कारण हुआ था, उसका कारण ये पुलियां थी। अब पनियारी और बुर्ज करमगढ़ गांव के लोग जो है वो इन पुलियों को खोलने की मांग कर रहे थे कि इन पुलियों को खोला जाए, और फरवाई के लोग जो हैं वो ये मांग कर रहे थे कि इन पुलियों को खोला ना जाए। तो ऐसे में ये जो इलाका है इस तरफ मैं आपको अगर दिखाना चाहूँ तो ये चारों तरफ जो है वो पानी से भर चुका था। तो ये इलाका जो आपको दिखाई दे रहा है ये पूरा का पूरा पानी से जो है वो भर चुका था। अब ऐसे में यहाँ से पानी निकालने के लिए ये पुलियां जो बनी हुई है, ये पनियारी और फरवाई गांव के बीच में जो है वो ये आठ दस पुलियां हैं। इन पुलियों को खोलने की मांग जो है वो लगातार पनियारी और बुर्ज करमगढ़ गांव के लोग जो है वो लगातार कर रहे थे, लेकिन फरवाई गांव के लोग जो है वो इन पुलियों को बंद रखने की बात कह रहे थे। तो फरवाई गांव के लोगों का कहना था कि जो डूब गए सो डूब गए, बाकी और खेत जो है वो क्यों डुबोए जाएं, क्यों नुकसान किया जाए।
ये जो इलाका है ये पूरा का पूरा खाली रहा था। यहाँ पे जो है वो कुछ समय के लिए ये पुलिया खोली गई थी, लेकिन उसके बाद जो है वो जैसे तैसे करके जो है वो इन पुलियों को बंद करवा दिया गया था। और उसका प्रमाण अभी भी है कि ये मिट्टी जो डाली हुई है, ये मिट्टी अभी की अभी यहाँ पे पड़ी हुई दिखाई दे रही है। अब ऐसे में पहले जो है वो फरवाई और बुर्ज करमगढ़ गांव के लोगों के बीच में तन कहा सुनी हुई, सरपंच की गाड़ी भी तोड़ी गई। उसके बाद जो है जैसे ये बुर्ज करमगढ़ गांव पूरा डूब गया तो उस समय जो है वो पनियारी के लोग जो है वो उस समय तक आगे नहीं आए थे। लेकिन जब पानी ज़्यादा बढ़ने लगा, पनियारी से बांध टूट गया और बुर्ज करमगढ़ से टूट गया, पीछे मुसाहिब वाला से टूट गया, उसके बाद पनियारी के लोग जो है वो इन पुलियों को खुलवाने के लिए आए और उसके बाद जो है वो फरवाई और पनियारी गांव के लोगों के बीच में आपस में जो झड़प हुई, दो लोगों को काफ़ी गंभीर चोट भी लगी थी, सर में चोट लगी थी। तो उस कारण से जो है वो पिछली बार काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे जो है वो हम कह सकते हैं कि लड़ाई झगड़े जो है वो केवल और केवल इन पुलियों के लिए हुए। पनियारी और बुर्ज करमगढ़ गांव के लोगों का साफ तौर पे कहना था कि ये पुलियां जो है वो बनाई किस लिए गई है कि यहाँ पे पानी ज़्यादा आए तो उस पानी को रोड से क्रॉस करने के लिए ये पुलियां बनाई गई थी, लेकिन ये पुलियां खोली नहीं जा रही है, तो इन पुलियों को बनाने का मतलब क्या है। लेकिन फरवाई गाँव के लोगों का तर्क था कि ये अगर पुलियाँ खोल दी जाती हैं तो उसके बाद पनियारी के फरवाई के साथ साथ आगे आने वाले जितने भी गांव हैं ये पूरा का पूरा पानी जो है वो वहां तक मार करेगा और ये गांव को जो है वो डुबोने से बचाया जा सकता है केवल इन पुलियों को बंद रख के। तो अब ऐसे में प्रशासन को इस बार पहले से ही फैसला लेना चाहिए, पहले से ये नोटिफिकेशन जारी किया जाना चाहिए कि पानी ज़्यादा आता है तो ये पुलियां बंद रहेंगी या पुलियां खोली जाएंगी। पहले से अगर नोटिफिकेशन जारी हो जाता है तो लोग अपना माइंड जो है वो उसी तरह से सेट कर लेंगे कि ये पुलियां खुली रहेंगी या बंद रहेंगी, किसी तरह का कोई वाद विवाद या झगड़ा जो है वो उत्पन्न नहीं होगा। अगर प्रशासन पहले से कोई नोटिफिकेशन जारी नहीं करता है तो पिछली बार की तरह इस बार भी आपस में तीन गांव के भाईचारे को एक बहुत बड़ा खतरा जो है वो दिखाई दे रहा है। खैर ये पुलिया जो है एक बार फिर से मैं आपको तस्वीर दिखाना चाहूँ। पुली जो है वो अंदर से तस्वीर इसकी देखिएगा, ये पुलिया जो है वो बंद कर रखी है, पानी निकालने की जगह बनाई गई थी, लेकिन यहाँ पे बैग लगा करके मिट्टी भर करके इस पूरी पुलिया को जो पानी निकालने की जगह थी, रास्ता था, उसको जो है वो पूरे तरीके से बंद कर रखा है। तो अब ऐसे में सबसे बड़ा सवाल यही है कि क्या इस बार भी ये पुलियां बंद रहेंगी या फिर पानी जब ज़्यादा आता है, यहाँ से बहाव शुरू होता है तो इन पुलियों को खोला जाएगा। ये प्रशासन पे डिपेंड करता है। और तमाम तीनों गांव के लोगों से अनुरोध करूंगा कि इस बार आपसी भाईचारे को बिगाड़ने के बजाय पहले से ही जो है वो प्रशासन के साथ बातचीत कर लें, विचार विमर्श कर लें और रिटर्न में ऑर्डर जो है वो निकलवा लें कि ये पुलियां खोली जानी है, ये पुलियां बंद रखी जानी है। अगर जितनी जोर आजमाइश जिसको करनी है तो वो पहले से ही कर ले, ताकि समय पे जो है वो उस त्रासदी से निपटने के लिए एकजुटता जो है वो दिखाई दे, ना कि अपना अपना बचाव करने के लिए अलग-अलग से जो है वो चलते हुए दिखाई दे। आप इस वीडियो को लेकर के अपनी राय कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। कैमरा सहयोगी बिट्टू महल के साथ ramesh jakhar, K Haryana।